देश में कई हिस्सों में इस तहना भीशन गर्मी पड़ रही है कि आस्मान से ऐसे लग रहा है कि मानो आग बरस रही हो और रही सही कसर लू की थपेड़े पूरी कर रही है लेकिन इसके उलट जम्मु कश्मीर के जम्मु डिवीजन के अंतगरताते भदरवा में परफ बारी तेखने के लिए प्रिटक तेश के कोने कोने से भारी संख्या में पहुँच रहे है और इस परफ बारी का जम कर लुथ उठा रहे है प्रिटकों का जमावड़ा इन दिनों भदरवा में देखा जा रहा है प्रिटक तेश के कोने कोने से भदरवा पहुच रहे हैं और इस तपती गर्मी में प्रटकों की पहली पसंद पहाड होते हैं और इस समय जम्मो कश्मीर का भढ़रवा प्रटकों की पहली पसंद बनता जा रहा है और यहां बरफबारी का लुट फुटा रहे हैं खुद सुनिए प्रटकों से उनके experience के बारे में कि यहां पर बहुत अच्छा लग रहा है यह जिगा बद्रवा से 30 मेंट रूपर है यहां के भी पॉइंट और यहां की बरफ यहां पर बहुत अच्छा है ठंदक भी है और हमारे उत्तर प्रदेश में इस्टाइम बहुत ज्यादा गर्मी है घुमने के लिए हुए हम यहां अब दूस्ते संब्स यहां बहुत अच्छा है देखें नगारे पहार भी बहुत बढ़ी है यहां के बहुत बढ़ी है यहां पर बहुत ब्यूटिफुल है खासके ट्रैक वगञेर और ट्रैवलिंग इधिंस वरगर भी बहुत प्यार है रही है यहां का व्यूव आप देखेंगे, आपको हर चीज को देखने में बहुत मज़ाएगा, खास करके यहां के माउंटेन रेंजेज, यहां के कैंटी वगेदा, गाइट वगेदा, सब कुछ बहुत बेस्ट है यहां का, यहां आगज देखेंगे, यहां पर दोगष्यज करें, कि गर्मी में अपने बच्चों के साथ घूमने आए, सब्सक्राइब यहां पर यात्रा के उद्देश से चंडि माता का मंदीर है बहुत बच्चों के साथ बहुत खुशी है, बच्चे भी हमारे हैं, यहां धुरू हुआ पत्नी है प्रीति तिरपाटी जो हमाएं साथ हाई हुए। अब कहाँ से हो राइबरली यूपी . यूपी से हैं जहीं आज़िया थे बिलकुल , जो खुंशी बहुत है अच्छा लगा थे , बहुत अच्छा लगा थे , बहुत अच्छा लगा है और बेटा आपको ? हमको इंज्वाए करने में बहुत अच्छा लग रहा और उपर जाकि बरफ में फिसलने में और अच्छा लग पहली बार बरफ देखी